पितंपुर तेसिल के ग्राम चंदन खेडी में बनी प्रधानमंत्री ग्राम सलक्योजना ब्रश्टाचार की भेट चड़ गई है यहां सागोर से चंदन खेडी पहुचने वाले मार्ग पर पिछले चार वर्सों से वर्सा काल में हुई बारिस के चलते जल भराओ की समस्या ब इस रास्ते पर हर समय करीब 2-3 फिट तक जल जमा रहता है यह हमारा मुख्य मारग है जल भरा होने के चलते यहां वाहन लेकर निकलना तो मुश्किल होता ही है पैदल चलने वालों को भी काफी कठनायों का सामना करना पड़ता है पानी में होकर निकलना पड़ता है वहां पर एक बिजली का ट्रास्फर्मर भी लगा हुआ है जिसके कारण हमेशा तार तूटने पर करेंट फैलने का डर लगा रहता है कई बार तो यहां पानी के चलते वहन गिर जाते हैं और लोगों को गंभिर चोटे आ जाती है वहीं अब तक यहां किसी जिम्मेदार व्यक्ति ने पहुच कर इस सड़क की सूद नहीं ली जिसको लेकर ग्रामवासियों में काफी आक्रोश था पिधंपूर से संजे सोनगरा की रिपोर्ट कोई कारवाई नहीं हो गई इसके अंतरगत मंत्री के रोज हमको फोन आते थे और इसके अंतरगत आप देख सकते हैं किसे ग्रामें निकलते हैं और यहां ट्रांसफर्मर भी है जिससे जनित में बहुत खत्रा हो सकता है इसके अंतरगत हमको अगर कहीं बाहर जाना रहता है तो हम जो एकविन का प्राइवेट रस्ता जो कच्चा है उसमें होके हमारे बच्चों को ले आते सर मंत्री और सर्पंज दारा की गई सर पिछले और अभी जो सिकायत अभी मेनी ओनलाइन भी डाली हुई है और ऑ्लाइन भी डाली हुई है पूर्व सर्पंज का नाम विनोद मुझाल एं गिरदारी मंत्री इसकी समय से आपने किसे को बता ही है इस समय से बताए हमना इंजिनर को बताए उसका पार फोन लागा तो तो उसको कितना समय होगा है कल लगाया था मैंना कल लगाया था अभी तक उसका कोई जवाब नहीं है हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना पुलें